अस्सलाम वालेकुम friends, my name is Bilal Rasheed and welcome to my YouTube channel Bilal programmer. दोस्तों आज हम लोग while loop के अंदर पढ़ेंगे factorial, यानी कि कोई भी अगर डिजिट इंटर किया जाए नंबर, उसका हमें factorial क्या होगा। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको मैं factorial का कॉन्सेप्ट दे दूं कि factorial क्या होता है। तो अब दोस्तों फॉर एग्जांपल हम लोगों ने कोई भी अगर नंबर है उसका अगर factorial हम लोगों ने फाइंड करना है, तो फॉर एग्जांपल अगर मैं चाहता हूँ कि थ्री का factorial क्या होगा, थ्री का जो factorial अभी कैसे फाइंड कर, फाइंड करते हैं हम लोग, थ्री के अंदर इससे प्रीवियस जो काउंटिंग है टू वन, अब जो है हम लोग क्या करेंगे one multiply by two multiply by three. जब हम लोग ये लिखेंगे इसका जो हम लोग अब ये देखिएगा, इन सबको जब हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे one multiply by two multiply by three, तो सिक्स, थ्री का factorial क्या आ गया हमारे पास सिक्स। इसी तरह से अगर हम लोग फाइव का करते हैं, फाइव का factorial क्या होगा one multiply by two multiply by three और multiply by four multiply by five. जितने भी डिजिट हम लोग यहाँ पर राइट करेंगे इन सब का हमें जो इसका factorial फाइंड आउट हो जाएगा। अब इसके अंदर जो है हम लोग दोबारा से फाइव का factorial देखते हैं, one divided by two divided by three, sorry multiply और मल्टीप्लाई फोर मल्टीप्लाई बाय फाइव, तो फाइव का हमारे पास factorial क्या आ गया वन ट्वेंटी। तो हम लोग यहाँ पे क्या लिखेंगे वन ट्वेंटी। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको इसकी समझ आ गई होगी कि factorial हम लोग किस तरह से लेते हैं। अब जिस तरह एट है, एट के अंदर क्या होगा, एट के अंदर होगा वन, एट के अंदर जो एट नंबर आ रहे हैं प्रीवियस काउंटिंग के, फॉर एग्जांपल एट तक, two multiply by three multiply by four multiply by five multiply by six multiply by seven multiply by eight, तो इसका factorial अब ये देख सकते हैं, इसको अब करते हैं one multiply by two multiply by three multiply four five six seven eight, तो आप देख सकते हैं कि इसका हमारे पास मल्टीप्लाई आ गया इसका फोर्टी थाउजेंड थ्री हंड्रेड ट्वेंटी। तो हम यहाँ पे लिखेंगे फोर्टी थाउजेंड थ्री हंड्रेड ट्वेंटी। तो इसको मिनिमाइज़ करते हैं, हम अपने प्रोग्राम में बना के इसको चेक करेंगे। दोस्तों स्टार्ट करते उम्मीद करता हूँ कि आपको factorial की समझ आ गई होगी, यानी कि आप कुछ भी नंबर इंटर करेंगे उसके जो प्रीवियस जो सब की सब जो काउंटिंग है वो जो है वो काउंट होकर मल्टीप्लाई होकर हमारे पास जो रिजल्ट शो होगा वो factorial होता है।
चलो तो स्टार्ट करते हैं। एक वेरिएबल लेते हैं इंटीजर टाइप का, मैंने जी ले लिया, आप कुछ और भी ले, ले सकते हैं। इसको इक्वल टू वन करेंगे। फिर हम लोग यहाँ पर जिस नंबर का factorial चाहते हैं तो उसके लिए ये जी ये जी तो हम लोग यूज़ करेंगे वाई के अंदर। तो हम लोग यहाँ पर मैं ए ए नाम का एक वेरिएबल ले लेता हूँ। ये इसलिए लेंगे क्योंकि जो नम, जिस नंबर का हम लोग factorial चाहते हैं। तो सी आउट इंटर एनी नंबर, तो मैंने यहाँ पर लिखा इंटर एनी नंबर, यहाँ पर सी इन, यहाँ पर मैंने ए लिख दिया। अब वाइल की कंडीशन लगाएंगे। अब मैंने इस, जिस तरह मैंने कहा था कि z को हम लोग वाइल की कंडीशन के अंदर इस्तेमाल करेंगे, तो अब मैं यहाँ पर लिखूँगा z less than and equal to। अब दोस्तों हम लोगों ने यहाँ पर एक जो है मखसूस जो है वो काउंटिंग जो है प्रिंट नहीं करवानी, यानी कि मखसूस काउंटिंग तक हम लोगों ने factorial नहीं चाहिए, हमें तो वो चाहिए जो हम लोग इंटर करेंगे। इसलिए फिर हम लोग ना यहाँ पर फाइव लिखेंगे और ना ही हम लोग यहाँ पर कुछ और, और कुछ और टेन लिखेंगे, फिफ्टीन लिखेंगे, कुछ भी लिखेंगे। हम लोग वो लिखेंगे जो यूज़र खुद देगा। तो हम यहाँ पर आपको नज़र आ रहा होगा कि हम लोग क्या इंटर कर रहे हैं, इंटर एनी नंबर। तो इसके लिए हमारे पास वेरिएबल कौन सा है, ए। तो हम लोग ए को यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे। तो मैंने यहाँ पर ए लिख दिया। अब दो, अब दोस्तों क्या करना है, factorial का बहुत सिंपल सा आसान सा आपको मेथड बताता हूँ। जिस तरह आपको याद होगा कि आप लोगों ने सम जो है वो फाइंड आउट किया था। आपको मैं बताता चलूँ, मेरे लेक्चर नंबर जो है 66 के अंदर जो है लेक्चर नंबर के अंदर जो है वो सम फाइंड करने का मेथड मैंने आपको बताया था। तो अगर आप ये देखना चाहते हैं लेक्चर तो आपको डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल जाएगा। तो इसी तरह से जिस तरह मैंने फैक्टो जिस तरह हम लोग सम करते हैं, इसके अंदर अगर मैं सम डाल डालता चलूँ, कुछ भी नंबर इंटर करूँगा तो उसका वो सम आ जाएगा। तो इसी तरह से ये factorial है, इसके अंदर जस्ट क्या है, मल्टीप्लिकेशन। तो हम लोग यहाँ पर भी क्या करेंगे, यहाँ पर एक और वेरिएबल लेते हैं जिस तरह हम लोगों ने सम के लिए लिया था, जिसको मैं फैक्ट का नाम दे देता हूँ। तो अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, fact is equal to fact. अब दोस्तों यहाँ पर पॉजिटिव अगर मैं z कर दूँ तो क्या होगा कि मेरे पास जो रकमें हैं वो सम में चले जाएंगे, यानी कि ये मल्टी जो है वो ऐड रकमें जो भी नंबर हैं वो ऐड हो जाएंगे। तो इसलिए यहाँ पर क्या यूज़ करेंगे, मल्टीप्लिकेशन। मैंने आपको जिस तरह बताया था मल्टीप्लिकेशन में factorial के अंदर इस तरह से ये काम करता है।
तो अब यहाँ पे चलते हैं, हमेशा की तरह z को इंक्रीमेंट कर देते हैं। जस्ट दोस्तों ये है मेथड एक factorial फाइंड करने का, सिंपल सा, जिसके डाउन में लिखेंगे cout factorial of number is. तो दोस्तों हम लोग यहाँ पे क्या लिखेंगे, फैक्ट, क्योंकि फैक्ट से ही हम लोग फाइंड आउट कर, फाइंड आउट कर रहे हैं, तो इसे एग्जीक्यूट करके देखते हैं। तो अब यहाँ पर हम लोग थ्री प्रेस करते हैं। तो दोस्तों आप ये देख सकते हैं जिस तरह मैंने आपको दिखाया था कैलकुलेटर, सॉरी ये वर्ल्ड के अंदर, वर्ल्ड के अंदर ये देखिएगा मैंने आपको दिखाया था इसके अंदर, ये देखिए थ्री का जो factorial है वो क्या हमारे पास सिक्स, ये इसने इसके पीछे जो है इसी तरह से इसने मल्टीप्लिकेशन, मल्टीप्लिकेशन किया। अब हम लोग फाइव, फाइव का फाइंड आउट करते हैं, एफ इलेवन से जब एग्जीक्यूट करते हैं तो अब ये देखिएगा हम लोग क्या किसका फाइंड आउट करेंगे, फाइव। अब ये देखिए फाइव का क्या हो गया हमारे पास वन ट्वेंटी, तो हमारे पास यहाँ पर फाइव का factorial क्या आया था वन ट्वेंटी। अब एट का करते हैं, ये देखिए हमने एट का किया तो क्या आ गया हमारे पास forty thousand three hundred twenty, और ये भी हमारे पास क्या है forty thousand three hundred twenty, eight का factorial. हम कुछ और भी फाइंड लिख सकते हैं नंबर, जिस तरह से फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर फिफ्टी फाइव इंटर कर देता हूँ, ये बहुत बड़ी रकम बन जाएगी इसके लिए factorial में, तो इससे कुछ लेस करते हैं। ये देखिएगा ये उल्टा माइनस में चलेगी। दोस्तों इस तरह factorial बहुत बड़ी रकमें बन जाती हैं इसके साथ। ये factorial का बिल्कुल सिंपल सा आसान सा मेथड है। जस्ट आपने अगर चाहते हैं कि इन सब का सम फाइंड आउट हो तो आप जस्ट यहाँ पर सम कीजिएगा। तो दोस्तों बताइएगा मुझे आपको factorial का ये मेथड किस कैसा लगा, बहुत सिंपल सा आसान सा है। तो दोस्तों नेक्स्ट जो है स्टेप बाय स्टेप जो हम लोग ये सारी वीडियोस जो लेक्चर्स हैं वो इंशाल्लाह डिस्प्ले मैं आपको करता रहूँगा, देता रहूँगा सब। ये जो मैसेज डिस्प्ले हो रहे हैं आपको प्रोग्राम सारे। तो दोस्तों आप सब लोग अगर ये सब कुछ देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो दोस्तों लेक्चर अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, दुआ में मुझे याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।